गुड इवनिंग एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आज की एक लाइन बड़ी शूट करेगी तुम सब पे, आ भी जा ए कट ऑफ आ भी जा। एक गाना है ना, आ भी जा। तो आज आपको कट ऑफ का ही इंतजार था कि आगे की जो प्रिपरेशन है वो करेंगे नहीं करेंगे कट ऑफ के बेसिस पे। एंड बहुत ही SHOCKING RESULT निकल के आया है। डाटा के बेसिस पे बोलूंगा, कुछ अपने आप नहीं बोलूंगा घुमा फिरा के। जो जो डाटा मेरे पास आया है उसमें मैं मानता हूं कि 90% डाटा तो जेन्युइन ही रहेगा, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं कि जो हवाबाजी कर लेते हैं कि 190 तक मार के आए हैं, 190 नंबर आए हैं उनके, तो वो कोई डाटा नहीं है। 190 नंबर पॉसिबल ही नहीं है कि जो आ सकते हैं आपके प्री के एग्जाम में। तो सब पे बात करेंगे। तो आप सब तैयार हैं एक बार? तो जब तैयार हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब और चैनल। तब तक के लिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके बारे में मैं क्वेश्चन मैं करूंगा ही कि कब कोर्स स्टार्ट हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। पहले हम बात करते हैं पूरी जेन्युइन तरीके से कि कट ऑफ कैसे निकाली गई है, कैसे मैं उसको डिस्क्राइब करूंगा। चलिए फिर करते हैं यहाँ पे एक डिटेल एस्टिमेट। बात करते हैं। सबसे पहले मैंने 2018 का डाटा निकाला और 2018 के डाटा में मैंने निकाला कि जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज थी उसके हिसाब से जो मेरी कट ऑफ है वो कितना गया था, वो सब मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया। एक मिनट रुकेंगे, ये थोड़ा सा रिस्पॉन्ड करना बंद हो गया है। बाबू रुक जा मुन्नी, हाँ सही है, देख लो बात मानती है मेरी ये। 2018 का मैंने डाटा निकाला, उसमें मैंने कट ऑफ को एनालिसिस किया, तो मैंने चेक किया कि यहाँ पे 1506 वैकेंसी थी आपके 2018 में सिविल इंजीनियरिंग की, और जो बच्चे आपने पास करे थे मेंस में वो किए थे 8681 बच्चे। 1500 वैकेंसी पे इतने बच्चे पास करे हैं, तो आप निकाल सकते हैं कि पंद्रह छक्का नब्बे, तो that means कि हम मान सकते हैं कि छह गुना, छह, पांच से छह गुना बच्चे आपके मेंस में बुलाए गए थे, ये आपको ध्यान रखना है। और उस टाइम पे जो कट ऑफ गई थी वो आपके पास जनरल की 127 कट ऑफ गई थी, ईडब्ल्यूएस की इतनी गई थी और आपकी ओबीसी की 122 कट ऑफ गई थी। बट इसका 2023 की कट ऑफ से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि पेपर के पैटर्न में बहुत ज्यादा चेंजेस आए हैं 2018 से 2023 में। फिर मैं आगे गया तो ये टोटल वैकेंसीज थी जो 2018 में थी, जो मैंने आपको दिखाई है। फिर मैं 2019 पे गया, 2019 में टोटल वैकेंसीज कम कर दी गई और 743 वैकेंसी आई। इसमें जो मेंस में बच्चे बुलाए गए वो 4750 बुलाए गए। तो क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे भी आपके 7 से 8 गुना बच्चे आपके मेंस में बुलाए गए, 7 से 8 गुना बच्चे आपके मेंस में बुलाए गए, और यहाँ पे जो कट ऑफ गई वो 123 गई। तो आप देख रहे होंगे कि भैया यहाँ पे देखो क्या है, 1506 थी, यहाँ पे वैकेंसी ज्यादा थी, उस टाइम पे आपकी कट ऑफ ज़्यादा चली गई, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपकी वैकेंसी कम थी, लेकिन कट ऑफ फिर भी पहले की कंपैरिजन में कम गई है। तो भैया ये सोच के मत बैठो कि अब पहले वैकेंसी ज़्यादा थी तो कट ऑफ ज़्यादा थी, अब वैकेंसी कम है तो कट ऑफ और ज़्यादा हो जाएगी। It is depend on the paper level की पेपर का लेवल कैसा था, एग्जाम में पेपर कैसा आया है, उन सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो इन, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सब चीजें। तो 743 वैकेंसी थी और 7 से 8 गुना बच्चे आपके बुलाए गए थे मेंस में और कट ऑफ आपकी गई थी 123। ठीक है, अब बात चलते हैं आगे। अब बात करेंगे 2020 में। 2020 में वैकेंसी और कम कर दी गई। जब और कम वैकेंसी कर दी गई तो 526 वैकेंसी थी और इसमें जो मेंस बच्चे बुलाए गए वो 3826 बच्चे बुलाए गए। क्या यहाँ भी आपके 6 गुना, यहाँ भी आपके 7 से 8 गुना बच्चे आपके मेंस में बुलाए गए। और Shocking RESULT ये है कि इतनी कम वैकेंसीज होने के बावजूद आपकी जो कट ऑफ है मेन देख लो कि पहले कंपैरिजन में कम ही गई है, क्योंकि भैया लेवल बढ़ रहा है पेपर का। टीसीएस ने पेपर पता नहीं कैसे कैसे बना दिए हैं। तो वो क्वेश्चन मैंने छाटे हैं, 100 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए हैं, मुझे कुल मिला के 100 क्वेश्चन मिले हैं चार शिफ्ट में, जो बहुत ही ऊटपटांग थे। ठीक है, तो 526 वैकेंसीज में आपकी जो कट ऑफ है वो और कम गई है क्योंकि पेपर का लेवल ठीक आया था। अब बात करते हैं 2022। 2022 में सबसे बढ़िया वैकेंसीज आई थी और 2136 वैकेंसीज आई थी और मेंस में आपके 15,000 बच्चे बुलाए गए थे। क्या यहाँ भी कुल मिला के आपके 7 से 8 गुना बच्चे आपके मेंस में बुलाए गए थे। पेपर का लेवल थोड़ा सही आया था और कट और वैकेंसी ज्यादा थी तो कट ऑफ कम गई और कट ऑफ आपकी जनरल की 110 और ईडब्ल्यूएस की तो सबसे कम ही गई थी क्योंकि वैकेंसी ज्यादा थी और नंबर ऑफ कैंडिडेट कम थे। तो उस पर डिपेंड करता है कि वैकेंसी क्या जाएगी नहीं क्या जाएगी। तो यहाँ पे भी 7 से 8 गुना बच्चे बुलाए गए थे। तो एक बात आप अपने दिमाग में बिल्कुल साफ-साफ बैठा लीजिए कि जितनी आपकी वैकेंसीज हैं 2023 में उसके 7 से 8 गुना या 6 से 7 गुना बच्चा तो मिनिमम बुलाया ही जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं 2023 की। तो 2023 में यदि मैं बात करूं कुल मिला के जो वैकेंसीज हैं वो 1095 वैकेंसीज हैं आपके सिविल इंजीनियरिंग की। इसके 6 से 7 गुना बच्चा, तो मैं मान सकता हूं कि 7000 बच्चा, 7 से 8000 बच्चा आपके मेंस के एग्जाम को देगा, इस बार मेंस के एग्जाम को देगा। तो ये आपके डिपार्टमेंट है जो मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं कि बीआरओ में कितनी कितनी वैकेंसीज है। बीआरओ में आपके पास आ, कुल मिला के सबसे ज्यादा वैकेंसीज आपके बीआरओ में ही है, फिर सीडब्ल्यूडी में है, फिर आपके सेंट्रल वाटर कमीशन इस बार जोड़ दिया है, एमईएस में कम है और नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में भी आपकी कम है। तो कुल मिला के एमईएस में वैकेंसीज को घटा दिया गया है और जो सेंट्रल वाटर कमीशन की वैकेंसी पहले नहीं थी वो इस बार जोड़ दी गई है। अब बात करते हैं डाटा एनालिसिस के ऊपर कि कट ऑफ क्या रहेगी। सर ये समय में आ गया हमें कि भैया कट ऑफ इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि आपकी वैकेंसी ज्यादा है या कम है, कट ऑफ डिपेंड इस बात पे भी करता है कि आपका पेपर का लेवल कैसा आया।
मैंने कुल मिला के 2000 बच्चों का डाटा इकट्ठा किया, 2000 बच्चों का डाटा इकट्ठा किया, जिसमें मैंने बोला, और मैं मानता हूं कि इसमें से 2000 में से 10% बच्चे ऐसे होंगे जो ऊट पटांग बोलने आए होंगे। जैसे हमारी टीम ने मजाक उड़ाया उनका कि मैंने उनसे पूछा कितने मार्क्स आए तो बोल रहा है बेस्ट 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 है, अरे बढ़िया बढ़िया नंबर है बस। ये थोड़ा ना होता है कि बेस्ट का क्या निकालूं मैं कट ऑफ। तो अब क्या है कि मैंने इन सब डाटा को एनालिसिस किया तो इन सब डाटा से SHOCKING RESULT निकल के आए हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट की, और ये जो मैं कट ऑफ बताऊंगा ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, क्योंकि जिनकी शिफ्ट हार्ड आएगी उनके नंबर बढ़ जाएंगे, जिनकी शिफ्ट कम आई है उनके नंबर कुछ बढ़ेंगे ही नहीं। तो इस बात पे भी डिपेंड करता है। बहुत सारे फैक्टर SSC लेके चलता है कि वैकेंसीज टोटल कितनी है, कितनी उनने और बढ़ा दी है, कितनी और कम कर दी है, इन सब पे करेगा। लेकिन एक फैमिलियर थिंग को हम साथ में लेके और जो हमारे पास डाटा आया है उसके बेसिस पे मैं आपको टोटल कट ऑफ बताता हूं, सभी के सभी कैटेगरी वाइज यहाँ पे बताएंगे, तो आप सब बिल्कुल तैयार हैं। बात कर लेते हैं कि देखो 9 अक्टूबर में पेपर हुआ था आपकी मॉर्निंग शिफ्ट में। मेरे पास जो डाटा आया है उसमें मैक्सिमम स्टूडेंट डाटा यहाँ पे भरा है और यहाँ पे 124 नंबर मैक्सिमम लाया है ईडब्ल्यूएस का कैंडिडेट। बात करते हैं 10 अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट में 128 नंबर लाया है और 10 अक्टूबर इवनिंग शिफ्ट में आपके 150 नंबर बच्चा लेके आया है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट। बात करते हैं 11 अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट में मैक्सिमम 126 नंबर लेके आया है। तो यदि मैं इन सब का एवरेज कैलकुलेट करूं तो इन सब का जो एवरेज है वो 102, 101, 102 और 100 के बीच में लाई कर रहा है। इन सब शिफ्ट में मिला के हमें समय में आया कि जो 11 अक्टूबर को एग्जाम हुआ था और जो 10 अक्टूबर की मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम हुआ था वो दो शिफ्ट की कंपैरिजन में ज्यादा हार्ड था। मतलब ये वाला, ये एक तो ये वाला पेपर और एक ये वाला पेपर, ये दोनों शिफ्ट के नंबर बढ़ेंगे और इस वाले शिफ्ट के नंबर एज इट इज रहेंगे, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा, क्योंकि SSC नंबर घटाता नहीं है। यदि आपने कुछ ज्यादा ही नेगेटिव मार्किंग कर दी तो और फैक्टर्स को लेके वो एक दो नंबर घटा देता है, बस बस ये करता है, ज्यादा नंबर घटते नहीं है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो कुल मिला के ईडब्ल्यूएस की 101 वैकेंसी है, तो यहाँ पे इन सबका यदि मैंने एवरेज कैलकुलेट किया तो वो भी 100 के बराबर आ रहा है। तो यदि नंबर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पे कम होते हैं ईडब्ल्यूएस के और वैकेंसीज ज्यादा है उस कंपैरिजन में, इसी कट ऑफ जो जाएगी वो 90 से 100 के बीच में जाएगी। 90 टू 100 कट ऑफ आपके पास जाएगी ईडब्ल्यूएस की। यहाँ पे मैंने वेरिएशन ज्यादा कर दिया क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ पे वैकेंसीज के ऊपर डिपेंड करता है और साथ में नंबर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर। तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की वैकेंसी जो आपकी कट ऑफ है वो 90 से 100 के बीच में ही जाएगा। अब चलते हैं जनरल कैटेगरी की तरफ। जनरल कैटेगरी की मैं बात करता हूं यहाँ पे, तो यहाँ पे मेरे पास मैक्सिमम मार्क्स जो मारे हैं 9 अक्टूबर को वो 156 मारे हैं, 10 अक्टूबर मॉर्निंग में 125 पे ही रुक गए हैं और 10 अक्टूबर इवनिंग में 130 और 10 अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट में 134 नंबर यहाँ पे बच्चे लेके आए हैं। यदि आप इन सब का एवरेज कैलकुलेट करेंगे तो SHOCKING RESULT मुझे निकल के आया है कि मैक्सिमम बच्चे 105 के आसपास ही नंबर लेके आ रहे हैं।
तो यदि मैं इस सब चीज़ों को मांगे चल रहा हूँ और जो टोटल वैकेंसी है वो चार सौ चौरासी है तो यहाँ पे आपके जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ़ जाएगी वो 105 से 110 के बीच में जाएगी 110 से ऊपर नहीं जा पाएगी। क्योंकि पेपर इस बार अच्छा आया है, पेपर का पैटर्न चेंज हुआ है और भाई नंबर लोग नहीं लेके आ पाए हैं इस बार। मुझे बहुत कम बच्चे ऐसे मिले हैं जो नंबर 130, 140 से ज़्यादा लेके आए हैं, बहुत ही कम मिले हैं, रेयरली केस में मिले हैं। मैक्सिमम बच्चे इधर उधर ही घूम रहे हैं, 120, 110, 108, 109 ऐसे घूम रहे हैं, ठीक है। तो जनरल की कट ऑफ़ इसके आसपास जाएगी। बात करते हैं ओबीसी। ओबीसी में नाइन में 129, मॉर्निंग में 162 मारे हैं और 10 अक्टूबर इवनिंग में 130 और यहाँ पे 133.25। इन सब का एवरेज भी आपका 105 से 105 के करीब आ रहा है। तो आपको पता है ओबीसी में और आपके जनरल में दो तीन नंबर का ही अंतर रहता है, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा चार नंबर का अंतर रह सकता है। तो इसकी कट ऑफ़ भी आपकी 105 से 110 के बीच में ही जाएगा ओबीसी का कट ऑफ़, ठीक है। बात ध्यान रखेंगे इस बात को, इससे ज्यादा ही कट ऑफ़ नहीं जा पाएगा। बात करते हैं अब आपके पास एससी कैटेगरी। एससी कैटेगरी में 120 इस वाली शिफ्ट में मारे हैं, 127 इसमें, 126 इसमें और 125 इसमें। इन सबका हमने एवरेज कैलकुलेट किया तो ये 92 ही जा रहा है कि मैक्सिमम बच्चे ज्यादा यहाँ पे नंबर नहीं लेके आ पाए हैं। तो हम मान सकते हैं कि भैया 95 से लेके 92 तो जा ही रहा है यहाँ पे, तो 95 से लेके 100 के बीच में यदि नॉर्मलाइजेशन मार्क्स को आप बढ़ा देंगे या कर देंगे तो इतनी ही कट ऑफ़ आपकी एससी की जाएगी। एससी की कट ऑफ़ इसके आसपास ही जाएगी, इससे ज्यादा नहीं जा पाएगी। बात करते हैं एसटी। एसटी कैटेगरी में एससी ज्यादा नंबर आ रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि एसटी, एसटी की वैकेंसी भी देखो क्या है, कम है एज कंपेयर टू, तो यहाँ पे इसकी जो यहाँ पे कट ऑफ़ जाएगी वो भी 90 से 100 के बीच में जाएगी। हो सकता है कि इस बार एसटी की जो कट ऑफ़ है वो आपके एससी से ज्यादा चली जाए, क्योंकि यहाँ पे बच्चे ज्यादा नंबर लेके आ रहे हैं और सैंपल साइज हमारे पास कम मिला है एसटी वाले बच्चों का, तो हो सकता है कि थोड़ी सी कट ऑफ़ यहाँ पे बढ़ जाए। तो कुल मिला के यदि मैं आपको लास्ट एस्टिमेट दूँ, लास्ट एस्टिमेट दूँ कि जनरल कैटेगरी में 105 से 110, लिख लो इस बात को, ठीक है। अब बाद में पूरी मेरी पूरी बात सुनना, ये मत बोलना कि सर आपने ये बताया था वो बताया था। जेन्युइन डाटा दे रहा हूं, जो बच्चों ने फिल किया है उस पर बात कर रहा हूं, कुछ भी हवाबाजी नहीं कर रहा हूं, ना यहाँ कोर्स बेचने आया हूं इस चक्कर में कि, कि कम कट ऑफ बजा के आप मेरा कोर्स ले लोगे, ठीक है। जो मेरे पास डाटा आया है उसी का मैंने सब एवरेज कैलकुलेट किया है, उसी में मैंने देखा है कौन सा हार्ड है, कौन सा कौन सा शिफ्ट आपका आसान आया है, उसके बेसिस पे ही बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरा हम बात करेंगे ओबीसी, वो भी आपका 105 से 110 के बीच में ही जाएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे एससी कैटेगरी, तो ये जाएगी आपकी 95 से 100। बात कर लेते हैं एसटी, तो ये भी आपकी जाएगी 90 से 95, हो सकता है कि ये 100 भी चले जाए इस बार। बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की जो कट ऑफ जाएगी वो आपकी जाएगी यहाँ से 90 के करीब, 90 टू 95, इससे ऊपर नहीं जा पाएगी।
ठीक है? तो क्योंकि क्या है कि वैकेंसीज कम हुई है पिछली बार के कंपैरिजन में, यदि आप पेपर को उठा के देखोगे पिछले साल से तो इस साल का पेपर ज़्यादा टफ आया है। क्योंकि क्वेश्चंस बहुत ही आउट ऑफ़ द बॉक्स आए हैं। जीएस पार्ट बहुत लोगों से में नहीं आया और टेक्निकल ने लंका लगाई है। ठीक है? क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आपके ऐसे टॉपिक से आ गए हैं जो आपने कभी नहीं पढ़े थे और डायरेक्ट क्वेश्चन एग्ज़ाम में नहीं आए हैं, इसलिए बच्चों की गलतियाँ हुई हैं। तो कट ऑफ़ इसके आसपास ही लाई करेगी। यदि आपके नंबर इसके आसपास बैठ रहे हैं तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं। और मैं आपको एक जेनुअन तरीका भी बता रहा हूँ कि भाई देखो क्या है, प्री और मेन सेम ही हो गया है, सबका सिलेबस सेम है और सीबीटी एग्ज़ाम ही होने हैं। तो आप यदि टाइम खराब करेंगे कि प्री करूँ या मेंस करूँ तो आपका टाइम ही खराब हो जाएगा। क्योंकि आपको पता है यदि आप मेंस करके जाएँगे तो आपके प्री में ज़्यादा एफिशिएंसी आएगी। क्यों? क्योंकि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन यहाँ भी आ रहे हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आपके प्री में भी आ रहे हैं। तो यदि आप ईएससी प्रीवियस ईयर या फिर गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अभी से कर लेंगे ढंग से तो आपके प्री में भी काम आएँगे वो सब चीज़ें। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए यदि आपके मार्क्स इतने इतने बैठ रहे हैं तो। ठीक है, ये था मेरा कट ऑफ़ का एनालिसिस। मैंने पूरा इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। मैंने पीएच कैंडिडेट की भी कट ऑफ़ निकाली है, उनकी कट ऑफ़ भी आपकी 80 से 80 80 से 87 के करीब जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है जो आपके पीएच कैंडिडेट है। ओके, तो ये सारा डाटा मैंने आपको पूरा बता दिया है कि कैसे कैसे करना है। अब बहुत सारे बच्चे मुझसे बोल रहे हैं कि सर आपका जो बैच है वो कब से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ 17 अक्टूबर से आपकी क्लास स्टार्ट हो रही है आरसीसी और सॉइल की। सबसे पहले हम आरसीसी और सॉइल को स्टार्ट करेंगे, 17 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। इसकी जो फी है वो आपकी 2499 है। बहुत सारे लोग बोलेंगे सर ये तो फीस बहुत ज्यादा है, बहुत लोग तो सिर्फ इतने में ही दे रहे हैं, ठीक है, या बहुत सारे लोग तो बहुत कम फीस में दे रहे हैं। बेटा मैंने सबका चेक कर लिया, हजार क्वेश्चन जो तुम्हें दे रहे हैं ना, दस क्लास के अंदर खत्म कर दूँगा हजार क्वेश्चन में, बट उससे आप सीख क्या पाएँगे? आपका मेंस को हल्के में लेना है कि प्री से भी आसान पेपर आएगा मेंस में। इसलिए हमने बहुत अच्छे से इसको बनाया है। इससे ज़्यादा क्वेश्चन तो हम आपको टेस्ट सीरीज में दे देंगे, दो से ढाई हज़ार क्वेश्चन हमको टेस्ट सीरीज में देंगे अच्छे लेवल के। तो एक प्रॉपर पैकेज है और मेहनत है टीचर की भी और बच्चे भी साथ में करेंगे, इसीलिए इसकी जो फी है वो थोड़ी ज़्यादा है। जो बच्चे हमसे पहले पढ़ चुके हैं उनके लिए स्पेशल ऑफर है कि ये वाला जो आपका कोर्स है वो दो हज़ार में मिल जाएगा आपको, ठीक है। मान लो सारथी बैच में है या फिर वो आपका एस सी मेंस पिछली बार भी पढ़े थे तो ये उसमें उनको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे पूरा स्टेट बता देता हूँ मैं आपको, ये आपके लेटेस्ट सीबीटी टू पैटर्न पे बेस्ड है। यहाँ पे ढाई सौ से तीन सौ घंटे के लेक्चर हैं, आप ध्यान रखिए, ठीक है। कोई बीस तीस घंटे का कोई वो नहीं है। और एक महीने के अंदर हम कोर्स कंप्लीट करेंगे। छह से सात घंटे क्लास आपकी रोजाना चलेगी। साथ में आपको ऑनलाइन टेस्ट भी फ्री मिलेंगे, जिसमें आपके दस आपके सब्जेक्ट वाइज, पांच आपके मिक्स और दस आपके पास और पांच आपके फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे। कुल मिला के ट्वेंटी टेस्ट मिलेंगे। जैसे ही आपके पास टाइम मुझे लगेगा कि ज़्यादा बच रहा है, उस टाइम पे मैं आपके फुल लेंथ टेस्ट को और बढ़ा दूँगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको सिर्फ क्लासरूम नहीं करवाया जाएगा, क्लासरूम में आप सीखेंगे, सेल्फ प्रैक्टिस आप घर से करेंगे और थ्योरी पढ़ेंगे। और सेल्फ प्रैक्टिस के सॉल्यूशन है वो आपके यूट्यूब चैनल पे by the help of मी, जो आपका पहले भी स्टार्ट हुआ था अवनीश शर्मा शो, जो स्टार्टिंग में हुआ था, उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा। इस बार 2.0 होगा। सेल्फ प्रैक्टिस के सारे क्वेश्चंस आपके यूट्यूब पे यहीं पे कराए जाएँगे रात को के टाइम में, ठीक है। अब ये क्या है, ये आपका पूरा पूरा पैटर्न है जो टेस्ट बनेंगे कि कब कब कौन कौन से टेस्ट होने हैं, सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। तो प्लीज आप अपनी प्रिपरेशंस को इसके हिसाब से कर सकते हैं, तो आपके कम टाइम में चीजें हो जाएँगी। करने को आप अपने आप भी कर सकते हो, कर, कर लो, ई एस सी गेट के क्वेश्चंस लगा लो, लेकिन यहाँ पे फुल फ्लैश जब हमने कोई काम कर दिया आपके लिए या आपका कोई काम आसान कर दिया तो आप उसको कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल लिखा हुआ है कि कौन कौन सब्जेक्ट कब कब पढ़ाया जाएगा, कैसे कैसे पढ़ाया जाएगा, वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके हिसाब से 15 नवंबर तक आपका सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है भाइयों। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। लास्ट में मैं ज्यादा आपको कट ऑफ बता देता हूँ। कट ऑफ का डाटा बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड किया गया है। हमें जिन बच्चों का डाटा मिला 2000 का, उनमें से ही हमने इन सब का एवरेज कैलकुलेट किया और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बिहाफ पे मैं बता रहा हूँ और पेपर की डिफिकल्टी के लेवल के बिहाफ पे मैंने इन सब के बारे में बताया। तो जनरल की कट ऑफ आपकी 155 से लेकर 110 के बीच में जाएगी, ओबीसी भी आसपास ही रहेगा क्योंकि दोनों के वेरिएशंस हो रहे हैं, ज्यादा नहीं जाएगा, आसपास ही रहेगा। बात करते हैं एससी एसटी में आपका 95 से 100 और 90 से 90 100 के बीच में जाएगी और आपकी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की वैकेंसी वैकेंसी ज़्यादा है as compare to total candidate कितने दिए जाएँगे तो 90 से 95 के बीच में जाएगा। यदि आपके मार्क्स इतने बैठ रहे हैं तो आप अच्छे से पढ़ाई करिए और अपने मेंस की प्रिपरेशन कर सकते हैं और हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं। आपके everexam का जो ऐप है उसको डाउनलोड करके मेंस का कोर्स परचेज कर लीजिए। 17 अक्टूबर से क्लास स्टार्ट हो जाएँगी, दबा के पढ़ाई करेंगे, ठीक है। और जो बच्चे यूट्यूब पर पढ़ना चाहते हैं, यूट्यूब पे आप अवनीश शर्मा शो चलेगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अब ये मत बोलना कि सर ये तो बहुत कम बता दिया आपने, बेटा मैंने सारे फैक्टर्स को लेके चला है। इससे ऊपर मान लो कि 2-3 नंबर का वेरिएशन ऊपर नीचे आएगा बस, उससे ज्यादा वेरिएशन नहीं आ सकता है क्योंकि मैंने सारे फैक्टर्स लेके चला है। और हमारा पता है कि हम आसपास ही बताते हैं, जितने नंबर की जितनी आपके की जाएगी कट ऑफ उसके आसपास ही रहेगा, क्योंकि हम जेन्युइन चीज बता रहा हूं मैं आपको। यदि ज्यादा जाएगी, मान लो बच्चे के नंबर ज्यादा आते तो मैं ज्यादा ज्यादा बताता आपको, वहां पे मैं कम क्यों बताता। तो जो जो मेरे पास आया है मैंने उसी पे साइज बताई है। कोई बोल ले कि मेरा तो पेपर आ, आसान था, हम तो बहुत नंबर मार के आए हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सबकी लंका लगी है इस बार पेपर में, ठीक है। यदि हम भी बैठते तो हम भी 130 120 से ऊपर नहीं जा पाते, मैं आपको बता रहा हूँ जेन्युइनली, क्योंकि क्वेश्चंस थोड़े से उटपटांग आए हैं, घुमा के पूछ रखे हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं है। थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा अपने डेप्थ में पड़ा हुआ क्वेश्चन तभी आप कर पाएँगे, ठीक है भाइयों। तो कोई भी आपकी डाउट्स हैं वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं और साथ में आप अवनीश शर्मा के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां आपको सारी अपडेट मिल जाएगी। रात के समय हम वहां बच्चों से बात भी करते हैं, कल से वो बातें स्टार्ट हो जाएँगी। तब तक के लिए बाय बाय, और ढंग से बिना किसी डाउट के आप अपनी प्रिपरेशन को जारी रख सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।